कुछ लोग ओछी हरकत कर जाते हैं अपने जीवन के अंदर और फिर वह ओछी हरकत उनके ऊपर भारी पड़ जाती है। कई बार कई किस्से और कई घटनाएँ ऐसी होती हैं समाज और घर के अंदर, परिवारों के अंदर, कि जहाँ पर इंसान अपनी ओछी हरकत दिखाए बगैर रह नहीं सकता है। आज की घटना में भी एक इंसान ने ऐसी ओछी हरकत और नीच हरकत दिखाई जो कि बहुत ही निंदनीय थी और जिसके बारे में सोच विचार करने पर भी एक तरह से घिन आती है। तो आज की घटना भी इसी से संबंधित है। पत्नी थी गर्भवती और दामाद की नज़र डोली, सास पर हुआ फिदा और फिर कर दिया गया एक ऐसा कांड। यहाँ पर लोगों ने खूब यहाँ पर हँसी उड़ाई और फिर खूब यहाँ पर तमाशा बना। आखिर क्या हुआ था इस घटना के अंदर, पूरी सच्चाई जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और Tirchhi Baat चैनल में आपका स्वागत है। यह घटना Rajasthan ke Jaipur की Mansarovar की है। Mansarovar के अंदर एक राजू नाम का शख्स रहा करता है। आज से नौ महीने पहले उसकी शादी हुई है। उसके घर में उसकी पत्नी आई है जिसका नाम है रीना। रीना जो लड़की है जिससे उसने शादी की है, उसके घर में उसका पिता नहीं है, उसके पिता की मौत हो चुकी है और उसका ना कोई भाई है, उसकी सिर्फ एक अकेली, अ, माँ है और माँ विधवा है और घर में माँ बेटी रहा करती थी और उसी लड़की से राजू ने शादी की है। शादी होने के बाद जो रीना होती है वह अपने घर परिवार में आती है, ससुराल आ जाती है और वहाँ पर उसका जो पति होता है राजू, पहले पहले तो उसके ऊपर खूब लाड लड़ाता है, खूब उससे प्यार करता है। धीरे धीरे जब कुछ समय गुजरता है तो अब नौ महीने गुजर जाते हैं उनकी शादी को। नौ महीने जैसे ही गुजर जाते हैं तो जो रीना होती है उसके पेट में अब गर्भ ठहर जाता है, यानी कि नौ महीने उसकी शादी को हो जाते हैं तो उसके पेट में पाँच छः महीने का बच्चा था। अब जैसे बच्चा हो जाता है, वह गर्भवती हो जाती है तो अपनी माँ से बात करती है कि माँ, मेरी तो ना कोई सास है, ना ससुर है, ना कोई देवर है, ना देवरानी है, कोई भी नहीं है, मैं और मेरा पति अकेले रहते हैं और यह भी कई बार रात को शराब पी आया करता है और मेरे पेट में बच्चा है, मैं गर्भवती हूँ, किस तरह से अब ये आगे का सफ़र तय होगा। तो उसकी माँ कह देती है कि बेटी ऐसा कर, तू यहाँ पर आ जा, मैं तुम्हारी देखरेख कर दूँगी, तुम्हारा कोई भी नहीं है तो मैं तो हूँ। तो यहाँ पर अब वह माँ अपनी बेटी रीना को अपने पास बुला लेती है, पास बुला लेती है और रीना अपने पति से भी कहती है कि माँ मुझे बुला रही है, क्या मैं वहाँ पर जाऊँ? तो उसका पति कह देता है कि ठीक है तुम जाओ। तो रीना अपने मायके चली जाती है माँ के पास। उसके बाद पति शाम को काम से जब घर लौटता है तो शराब पी हुई होती है। शराब के नशे में आकर देखता है कि यहाँ पर तो पत्नी नहीं है, जबकि उसी ने कह दिया था कि वह अपने मायके जा सकती है। आकर के वो अपनी पत्नी के पास फ़ोन करता है कि तू वहाँ क्यों चली गई है, क्योंकि शराब में उल्टी सीधी बातें होती हैं। तो यहाँ पर उसको होश नहीं था कि वह खुद ही कह रहा था दिन में और अब वह खुद ही उससे ये कह रहा है कि तू क्यों चली गई है अपने मायके।
यहाँ पर जो रीना होती है वह बार बार उससे कहती है कि तुमने ही तो कहा था, मैंने तुम्हें पूछा था और तुम्हें पूछकर ही मैं यहाँ पर आई हूँ। लेकिन यहाँ पर जो उसका पति राजू होता है वह गुस्से से लाल होता है और फिर जो ससुराल थी वह ज़्यादा दूर भी नहीं थी, आठ दस किलोमीटर का फासला था। अब यहाँ पर फ़ोन कट जाता है और जो राजू होता है शराब के नशे में ही अपनी ससुराल की तरफ जाने लगता है और थोड़ी ही देर में वो अपनी ससुराल पहुँच जाता है। शराब के नशे में चूर था और जाकर अपनी पत्नी से लड़ने लगता है। अब यहाँ पर जो रीना की जो माँ होती है वह देखती है कि इसने शराब पी हुई है और बिना बात की बात पर लड़ाई कर रहा है, तो वह ऊपर चली जाती है छत पर सोने के लिए कि पति पत्नी का मैटर है, इसकी शराब सुबह उतरेगी तो सुबह इसको होश आ जाएगा। अब जो सास होती है वह छत पर सोने के लिए चली जाती है। उधर राजू और उसकी पत्नी रीना में जोर से लड़ाई होती है, तो राजू लड़ाई करके वहीं घर की छत पर वह भी चढ़ जाता है और जाकर सास के पास सो जाता है। दोस्तों, अब वह रात को नशे में था और सास के साथ गंदी हरकत करने लगता है और ज़बरदस्ती उसके साथ रेप करने लगता है। लेकिन सास यहाँ पर ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगती है, नीचे से अपनी बेटी रीना को बुला लेती है। रीना ऊपर जाती है और दोनों माँ बेटी इकट्ठा होकर उसको अच्छी तरह से धुन देते हैं, यानी कि पिटाई लगा देते हैं। उसके बाद क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर वह पिटाई खाने के बाद वह वहाँ से भाग जाता है और फिर माँ बेटी सुबह होने पर पुलिस थाने में जाती हैं और रिपोर्ट दर्ज करवाती हैं इसी घटना के ऊपर। तो यहाँ पर पुलिस आती है और उसको पकड़ कर ले जाती है। अब यहाँ पर वह हाथ जोड़ रहा होता है अपनी पत्नी और अपनी सास के आगे कि मुझे माफ़ कर दो, नशे में मुझसे ये गलती हो गई है। लेकिन क्या दोस्तों नशे में ऐसी गलतियाँ होना लाजमी है? जो नशे में होता है वह अपनी बहन बेटियों को ही क्यों नहीं छेड़ देता है, वह दूसरे लोगों को क्यों छेड़ता है, उनके ऊपर ही गंदी नज़र क्यों डालता है? तो यहाँ पर यह तो एक बहाना होता है, बल्कि नशे में इंसान होता है तो उसको होश भी होता है और अगर वह सही तरह से रहना चाहे तो रह सकता है। लेकिन अगर इंसान के दिल और दिमाग में गंदगी भरी है तो वह नशे का बहाना लेकर के उस गंदगी को निकालने की कोशिश ज़रूर करता है कि भाई शराब का बहाना लग जाएगा। तो यहाँ पर होश होता है और जब होश नहीं होगा तो वह आदमी चितपट गिर जाएगा। लेकिन जब तक इंसान चल रहा है, बोल रहा है, तब तक उसे होश होता है, यह तो एक बहाना होता है। तो यहाँ पर क्या कहना चाहते हो आप इस घटना के बारे में अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं। यह एक ओछी हरकत की थी उस दामाद ने अपनी सास के साथ, जो कि बहुत ही निंदनीय थी, बहुत ही गलत थी। आस पड़ोस में भी उसकी खिल्ली उड़ाई जा रही थी और अब वह उस घर में दोबारा अगर बाय the way छूट भी गया तो किस तरह से जाएगा, किस तरह से उसकी इज्जत होगी, क्या इज्जत क्या अपमान, उसका तो बस ऐसा ही है। तो ऐसी हरकत ना करें, ओछी हरकत, जिससे कि जीवन के अंदर से आत्मसम्मान, दूसरों का सम्मान, ये सब चला जाए और शर्म धरी रह जाए। दोस्तों, अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें। जय हिंद, जय भारत।